Good morning everyone. आज हम लोग इंग्लिश में थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे, जिसका हेडिंग है playing in the park. Here are some games we play at the park. Match the name of the game to the correct picture. यहाँ कुछ गेम्स हैं जिसे हम पार्क में खेलते हैं, तो यहाँ गेम के नेम को उसके करेक्ट पिक्चर से मैच करना है। जैसे यहाँ दिया गया है, जैसे यहाँ फर्स्ट है सी सॉ, तो यहाँ इस गेम को उसके करेक्ट पिक्चर से मैच करना है, तो इस तरह इसे मैच करेंगे। फिर नेक्स्ट है मैरी गो राउंड, तो इस गेम को भी उसके करेक्ट पिक्चर से मैच करेंगे। तो इस तरह यहाँ जितने भी गेम के नेम दिए गए हैं, इन सभी को उनके करेक्ट पिक्चर से मैच करना है। तो इस तरह आप इस क्वेश्चन को कंप्लीट करोगे। अब नेक्स्ट है Harry goes to a park every morning. Harry प्रत्येक दिन मॉर्निंग में पार्क जाता है। Tina also goes to the park, she is Harry's friend. और टीना भी प्रत्येक दिन मॉर्निंग में पार्क जाती है। टीना जो हैरी की फ्रेंड है। इस तरह टीना और हैरी वे दोनों प्रत्येक दिन मॉर्निंग में पार्क जाते हैं। Hi Harry, do you want to play on the seesaw and swing with me, says Tina. तब टीना हैरी को हाय कहती है। जब आप भी किसी से मिलते हो तो आप उन्हें हाय कहते हो, तो ठीक इसी तरह जब टीना भी हैरी से पार्क में मिलती है तो उसे हाय कहती है और वह उसे पूछती है कि क्या तुम मेरे साथ सीसॉ और स्विंग पर झूलना चाहते हो। तब वो आंसर देता है, sure I love the swing, says Harry. तब हैरी कहता है, ज़रूर, मैं सीसॉ और मैं सीसॉ और स्विंग पर झूलना चाहता हूँ, मुझे झूला पसंद है। I like the swing too, says Tina. तब टीना कहती है, मुझे भी स्विंग बहुत पसंद है। They play on the seesaw and the swing. इस तरह वे दोनों सीसॉ और स्विंग दोनों पर झूलते हैं। तो यहाँ क्वेश्चंस है, आंसर दीज क्वेश्चंस. इन क्वेश्चंस का आंसर देना है। तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है, who goes to the park. Park कौन जाता है? तो आपने चैप्टर में पढ़ा, पार्क हैरी और टीना जाते हैं। तो आप आंसर लिखोगे, Harry and Tina go to the park. फिर नेक्स्ट है, what do they do there. वे लोग वहाँ क्या करते हैं? तो वे लोग वहाँ पार्क में सीसॉ और स्विंग पर झूलते हैं। तो आप आंसर लिखोगे, they play on the seesaw and the swing.
फिर नेक्स्ट है one day a new boy comes to play, his name is Suman. एक दिन एक नया लड़का पार्क में खेलने आता है, उसका नेम सुमन है। यहाँ न्यू बॉय का मतलब हो गया कि सुमन उस पार्क में पहली बार गया था, तो इस तरह सुमन उस पार्क में पहली बार खेलने आता है। He wants to he wants to sit on the swing, so he pushes Harry from the swing. और वह झूले पर बैठना चाहता है, इसलिए वह झूले से हैरी को धक्का देता है। Harry falls down and gets hurt. Harry starts to cry. जिससे हैरी झूले से नीचे गिर जाता है और उसे चोट लग जाती है और हैरी रोने लगता है। टीना इज सैड. अब तब टीना सैड हो जाती है, उदास हो जाती है, क्योंकि उसका फ्रेंड हैरी जो झूले से गिर जाता है और उसे चोट लग जाती है, जिसके कारण टीना सैड है। Don't be unkind Suman, says Tina. तो यहाँ एक वर्ड है अनकाइंड, तो अनकाइंड जिसका मीनिंग यहाँ बताया गया है नॉट काइंड, मतलब जो काइंड नहीं हो, जिसके दिल में दया ना हो, जिसे निर्दयी कहते हैं। तब तब टीना सुमन से कहती है कि निर्दयी मत बनो। The next day no one plays with Suman. Suman feels bad. फिर नेक्स्ट डे सुमन के साथ उस पार्क में कोई नहीं खेलता है, जिससे सुमन को बुरा लगता है, उसे बुरा फील होता है। He says I am sorry Harry. तब सुमन हैरी को सॉरी कहता है। Harry and Tina play with Suman, they become good friends. तब हैरी और टीना सुमन के साथ खेलते हैं और वे सब अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं। फिर यहाँ एक क्वेश्चन है, how will you feel if no one plays with you. यदि आपके साथ कोई नहीं खेलता है तो आपको कैसा फील होगा? तो हमें बुरा फील होगा, बैड फील होगा, तो आप आंसर लिखोगे I will I will feel bad. तो इस तरह आप इस चैप्टर में जितने भी हार्ड वर्ड्स आए हैं आप उसे रिमेंबर करोगे, रिवाइज करोगे और इस चैप्टर में बीच में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उसे सॉल्व करोगे। आगे की क्लास में हम क्वेश्चन आंसर पर डिस्कस करेंगे। Thank you.